Hello friends, welcome to online Adda for study, one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, डेली आप लोगों को करंट अफेयर की क्लास जो प्रोवाइड की जाती है। कल जो क्लास जो हो नहीं पाई थी उसका रीज़न था दोस्तों थोड़ा सा शेड्यूल जो था बिजी था, जिसकी वजह से हम कल की क्लास जो है कवर नहीं कर पाए। लेकिन आज दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं करंट अफेयर के पार्ट से वो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। साथ में दोस्तों आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट सूचना है, जैसा कि दोस्तों आप अगर R R B A L P sorry R R B N T P C या फिर ग्रुप डी की तैयारी करें तो दोस्तों हमने उसके लिए डेडिकेटेड क्लास शुरू की है जनरल साइंस की। तो अगर आप जनरल साइंस की दोस्तों क्लास अटेंड करना चाहते हैं तो कर सकते हो। उसमें डेली हम दोस्तों 50 क्वेश्चंस के राउंड जो आप लोगों को कवर कराने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो अगर आप दोस्तों उस क्लास को कवर करते हैं तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो अगर आप उस क्लास को कवर करना चाहते हैं तो डेली दोस्तों वो वाली क्लास जो हम आप लोगों को प्रोवाइड करते रहेंगे वो होगी दोस्तों special dedicated class RRB NTPC group D को लेकर, जो कि दोस्तों आप लोगों के आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आई होप कि दोस्तों अगर आप उसको चाहते हैं तो आप लोग देख सकते हैं। उस डेली क्लास दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलती रहेगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम करंट अफेयर के बारे में। डेली जो करंट अफेयर हम कवर करते हैं, पहला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने है। कल ये क्लास नहीं हो पाई थी, उसका कोई कंसर्न नहीं है, तो दोस्तों अब ये क्लास आप लोगों के सामने कंटिन्यू आ चुकी है। पहली ब्रिक्स शेरपा की बैठक कहाँ आयोजित की गई आपको पूछा है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, न्यू दिल्ली, बीजिंग, जोहान्सबर्ग या नन ऑफ दीज। तो चार ऑप्शनों में से इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो नन ऑफ दीज होगा, बिकॉज मैंने इसका राइट आंसर जो है वो इसके अंदर नहीं लिखा है बाई मिस्टेक। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों ब्राजील की अध्यक्षता के तहत क्यूटी क्यूरिटिबा के अंदर दोस्तों जो इसकी पहली मीटिंग हुई है, ब्राजील के पहली ब्रिक्स जो सम्मेलन हुआ है दोस्तों वो कहाँ पे हुआ है, क्यूरिटिबा। क्यूरिटिबा के अंदर दोस्तों ब्रिक्स का क्यूरिटिबा ब्राजील में पहली ब्रिक्स जो है हुई है। ब्रिक्स का मतलब आप सभी को मुझे उम्मीद है पता होना चाहिए। B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China and S for South Africa. पहले दोस्तों सिर्फ चार देश इसमें हुआ करते थे, ये ब्रिक हुआ करता था। बाद में दोस्तों इसमें साउथ अफ्रीका भी ऐड हो गया, तो साउथ अफ्रीका के ऐड ऑन होने के बाद में ये ब्रिक्स बन गया। तो दोस्तों ब्रिक्स शेरपा की जो बैठक आयोजित की गई थी, भारतीय प्रतिमंडल के नेतृत्व विदेश मंत्रालय के सचिव एस एस त्रिमूर्ति जी ने दोस्तों वहां पर शिरकत की थी। भारत ने ब्राजील द्वारा शुरू किए गए प्राथमिकता वाले क्षेत्रों के लिए अपना समर्थन व्यक्त किया है, जो कि विशेष रूप से आतंकवाद को बढ़ा बढ़ते हुए मुद्दों के रूप में दोस्तों जो उन्होंने आवाज़ उठाई थी। तो कहने का मतलब है दोस्तों जो ब्रिक्स का शेरपा की पहली जो बैठक हुई वो कहाँ पे हुई दोस्तों, कुरिटिबा के अंदर हुई है। कुरिटिबा कहाँ पर, ब्राजील में। आई होप कि आप सभी को पता होगा। तो राइट आंसर दोस्तों इसका मैंने बीच में नहीं रखा था। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर।
फोर्ब्स की विश्व की सबसे अमीर खेल टीम के मालिक की सूची में शीर्ष पर हैं, आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं। अब ये तीनों की तीनों दोस्तों मालिक हैं और काफ़ी पैसे वाले हैं, लेकिन अगर आप लोगों के सामने आंसर मुकेश अंबानी आ जाता है तो आप लोग दोस्तों आंख बंद करके इसको टिक कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट आपका सही होगा। तो राइट आंसर तो दोस्तों होगा option number A Mukesh Ambani, इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बात कर लेते हैं इसके बारे में। मुकेश अंबानी दोस्तों आप लोगों के सामने हाजिर हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के सीएमडी मुकेश अंबानी लगभग 50 बिलियन डॉलर की संपत्ति, बिलियन मुझे उम्मीद है आप सबको पता होना चाहिए, एक बिलियन में ten to the power nine power होती है दोस्तों, तो मतलब कि 10 के बाद आप 9 जीरो लगा देंगे, एक के बाद अगर 9 जीरो लगा देते हैं सॉरी, तो आप लोगों को दोस्तों पता चल जाएगा 50 बिलियन कितना होता है। तो 50 बिलियन डॉलर की संपत्ति के साथ फोर्ब्स के सबसे अमीर खेल टीम के मालिकों की सूची में शीर्ष स्थान पर हैं। अंबानी ने 2008 में आईपीएल टीम मुंबई इंडियंस का जो है आ, उन्होंने मतलब खरीदी थी, आप सभी को पता होगा, इनकी आईपीएल में टीम भी है। तो सहायक कंपनी के जरिए सिर्फ 100 मिलियन डॉलर में खरीदा था इन्होंने दोस्तों जो मुंबई इंडियंस थी। बट स्टीव बॉलमर के कुल दो सौ इक्यालीस पॉइंट टू बिलियन अमेरिकन बिजनेसमैन और डिस्ट्रीज मास्टर्स को दो सौ अठारह पॉइंट नाइन बिलियन क्रम से दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे हैं। तो कहने का मतलब है दोस्तों 100 बिलियन में इन्होंने ये खरीद, 100 मिलियन में खरीदा था इसको। अब दोस्तों इस, इस कंपनी को या फिर इस टीम का जो मतलब कि मालिक है 50 बिलियन डॉलर की संपत्ति हो चुकी है। तो दोस्तों आई होप कि आप सभी को पता चल गया होगा। तो राइट आंसर मुकेश अंबानी है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला आप लोगों के सामने गाइस, जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हैं, मैं वीडियो के बीच में कभी नहीं बोलता हूं कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें या चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे उम्मीद होती है कि अगर मैं नहीं बोलूँगा तो आप लोग 100% कर देंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो जितने भी लोग वीडियो को देखते हैं गाइस, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूला करें। इससे सिर्फ और सिर्फ हमें मोटिवेशन मिलती है और कुछ नहीं है। अराउंड रात को दो दो तीन तीन बजे तक दोस्तों आप लोगों के लिए ये कंटेंट तैयार किया जाता है, फिर उसके बाद ये वीडियो बनाई जाती है। तो आई होप कि आप हमारी मेहनत को अंडरस्टैंड करते होंगे और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करने मुझे उम्मीद है कि आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, भारत और डैश और ने डिजिटल से चावल पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया, आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर दोस्तों आपको क्लिक करना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा, तो जैसा कि दोस्तों मैंने बताया कि हम रात भर जो है जगते हैं आप लोगों के लिए, तो ये तो बस मिस्टेक थोड़ा सा यहाँ पे चावल को यहाँ पे आपको टिक आउट कर देना है, गूगल जो ऑटो करेक्ट कर देता है उसने यहाँ गलत कर दिया है। तो भारत और अफगानिस्तान ने डिजिटल शिक्षा पहल पर एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों अफगानिस्तान। अब ये हुआ क्यों, इस पर बात कर लेते हैं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने डिजिटल शिक्षा पहल पर काम करने के लिए अफगानिस्तान सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसमें भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटीज़ द्वारा विकसित कई प्रमुख कार्यक्रम शामिल हैं। आईआईटी मद्रास में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए थे। कहाँ पे हुए हैं दोस्तों? आईआईटी मद्रास के अंदर। यह सहयोग द्विपक्षीय संबंधों को योगदान करने और दोनों देशों के लिए पारस्परिक लाभ की उम्मीद करता है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं अफगानिस्तान में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, जैसे कि दोस्तों उसकी जो राजधानी और करेंसी के बारे में। तो ये आप लोगों के सामने इमेज भी अवेलेबल है। तो अफगानिस्तान की दोस्तों जैसा कि मैंने बात की, आप लोगों के सामने मैप आ जाएगा। मैप के अंदर अगर हम बात करें दोस्तों तो राजधानी आप सभी को पता होनी चाहिए काबुल है, जो ब्लैक कलर में लिखी हुई है, ब्रॉड आप लोग देख सकते हैं। मुद्रा की बात की जाए दोस्तों, अफगान अफगानी दोस्तों इसकी मुद्रा अगर हम इसकी बात करें, और अगर दोस्तों मैं अगर इसके बारे में आप लोगों को ये भी बता दूं कि यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं तो वो कौन है, तो प्रेसिडेंट दोस्तों अशरफ गनी जी हैं। और अगर यहाँ के पीएम की बात की जाए तो अब्दुल्ला अब्दुल्ला करके यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। तो दोस्तों जो इसकी अगर बात की जाए करेंसी की, तो पश्तो भी यहाँ पे जो है चलती है। तो इसकी जो राइट आंसर होगा दोस्तों अफगानी और पश्तो दोनों आप लोगों के लिए राइट आंसर होंगे। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। डैश और इसरो ने अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी सेल के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो किसने किए हैं दोस्तों आपको बताना है, किसके साथ, मतलब इसरो के साथ में किसने किए हैं, तो वो किया दोस्तों आईआईटी रुड़की ने। आप लोग यहाँ देख सकते हैं, नीचे आप लोगों के सामने लिखा ऑप्शन नंबर डी। तो आईआईटी रुड़की ने इसरो अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी सेल के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। आईआईटी रुड़की और इसरो ने वर्सिटी के परस्पर स्पेस टेक्नोलॉजी सेल विकसित करने के लिए एक समझौते पर ज्ञापन पर जो हस्ताक्षर किए। आईआईटी रुड़की के ने एक बयान में जारी कहा जारी किया था कि प्रीमियर टेक्नोलॉजी स्कूल ने स्पेस टेक्नोलॉजी सेल्स स्थापित करने के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के साथ एक समझौता जो ज्ञापन समझौता जो हुआ था उसको लेकर दोस्तों उसके तहत विकसित स्पेस टेक्नोलॉजी सेल संस्थान के छात्रों और संकाय सदस्यों को भविष्य के अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी से संबंधित विभिन्न क्षेत्रों में उन्नत शोध को आगे बढ़ाने में मदद करेंगे। तो आप लोगों के सामने इमेज भी अवेलेबल है आईआईटी रुड़की और इसरो के दोस्तों आप लोगों के सामने इमेज है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला आप लोगों के सामने ऑस्ट्रेलिया में आयोजित एफ वन ग्रैंड प्री 2019 किसने जीती आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। अगर दोस्तों आप लोगों के सामने लुइस हैमिल्टन अगर आज से पहले आ जाता, अगर आप आंसर लगा देते तो बिल्कुल ठीक होता, बिकॉज इन्होंने लगातार चार बार जो है लुइस हैमिल्टन ने जीता था। एक बार इंडिया में भी नोएडा के अंदर हुई थी दोस्तों, तो उसमें भी दोस्तों यही विजेता रहे थे। तो इनको सचिन तेंदुलकर कहा जाता है इसका ग्रैंड प्री का, बट अभी दोस्तों ये हार गए। तो इस बार जो जीता दोस्तों वाल्टेरी बोटास ने जीता, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल right answer, option number C. Nico Rosberg दोस्तों सेकंड पे थे और लुइस हैमिल्टन थर्ड नंबर पर आए थे। तो मर्सिडीज की वाल्टेरी बोटास ने अपने विश्व चैंपियन साथी खिलाड़ी लुइस हैमिल्टन को हराकर सत्य के शुरुआती Australia formula one grand prix का खिताब हासिल कर लिया है। 2017 में अबू धाबी के बाद अपनी पहली रेस जीतने वाले बोटास ने रेस में सबसे तेज लैप के लिए अतिरिक्त अंक भी प्राप्त किए। हैमिल्टन ने दूसरे स्थान पर दौड़ पूरी की, जबकि रेड बुल के मैक्स वर्स्टापन ने तीसरे स्थान पर जो है की थी, जिसकी हम दोस्तों निको की बात कर रहे थे वो थर्ड पे हैं और हैमिल्टन जो थे दोस्तों वो सेकंड पर थे। तो बढ़ते हैं अपने, अपने अगले क्वेश्चन पर। अगर आप दोस्तों देखना चाहते हैं वाल्टेरी बोटास को, तो ये दोस्तों आप लोगों के सामने इमेज भी अवेलेबल है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। 2019 स्विस ओपन चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की गई आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। अब दोस्तों अगर आप लोगों के सामने स्विस आ गया तो आप इसका तो आंसर बता दोगे, लेकिन मेरा मोटिव इस क्वेश्चन को लेके बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि आप लोगों को स्विस के बारे में पता चले। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि आखिर जीता किस किसने था, मेल फीमेल युगल वाला, सिंगल डबल, तो सब कुछ आप लोगों को मैं समझा देने वाला हूँ। आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं अगर आप लोग करना चाहते हैं तो। 2019 स्विस ओपन आधिकारिक तौर पर योनेक्स स्विस ओपन 2019 एक बैडमिंटन टूर्नामेंट है जो स्विट्जरलैंड के बेसेल में सेंट जैकब सेल में हुआ था और इसका कुल इनाम एक लाख पचास हज़ार डॉलर था। तो दोस्तों एक लाख सॉरी पंद्रह लाख डॉलर जो था इसका टोटल इनाम था। यहाँ 2019 स्विस ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 के विजेताओं की सूची आप लोगों के सामने दोस्तों आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। अगर पुरुष सिंगल की बात की जाए, मैन सिंगल में दोस्तों जीता था वो चीन के शी युकी थे। और दोस्तों उप विजेता वैसे याद नहीं रखने, लेकिन इसमें याद रखना पड़ेगा बिकॉज दोस्तों वो थे साई प्रणीत। साई प्रणीत दोस्तों इंडिया से बिलोंग करते हैं, जो कि दोस्तों मैन सिंगल में उप विजेता रहे थे, मतलब रनर अप रहे थे। अगर महिला सिंगल में बात की जाए, अगर वुमेन सिंगल की बात की जाए, चैन युफेई थी। चैन युफेई भी दोस्तों चाइना से है, तो आप लोग देख सकते हैं। और उप विजेता की बात ही नहीं करने की ज़रूरत है। अगर अगर मैन डबल्स की बात की जाए दोस्तों तो वो जीता था दोस्तों इंडोनेशिया के फजर अल्फियान और मोहम्मद रियान ने। और अगर दोस्तों फीमेल डबल की बात की जाए तो दोस्तों वो जीता है चंग ये ना और जूंग क्यूंग, जो कि दक्षिण कोरिया से हैं। और अगर दोस्तों मिक्स डबल्स की बात की जाए, माथियास बे स्मिथ और रिक्के सोबी जो डेनमार्क से बिलोंग करते हैं, इन्होंने जीता था। तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आप लोगों को रनर अप याद रखने की एक ही जरूरत है, वो साई प्रणीत है, जो कि दोस्तों मेन सिंगल में थे। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला दो क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने है, आईडीआई भयानक चक्रवात की चपेट में आ गए हैं, कौन कौन से जो है आप लोगों के सामने आ गए हैं आपको बताना है। तो चार ऑप्शनों में से आपको राइट आंसर टिक करना है। तो दोस्तों जो आए हैं वो आप सभी को बता देना चाहता हूँ, वो आप लोगों के सामने अवेलेबल है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इसका बिल्कुल राइट आंसर है उपयुक्त सभी, बिकॉज मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे, मलावी तीनों के तीनों दोस्तों आईडीएआई चक्रवात के जो है चपेट में आ गए हैं और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो चुका है। अराउंड अब तक डेढ़ सौ मौतें दोस्तों इसकी वजह से हो चुकी है और सबसे ज़्यादा नुकसान बताया जा रहा है कि मोजाम्बिक को पहुंचा है। तो मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे और मलावी एक भयानक चक्रवात आईडीएआई की चपेट में आ गए, जिसमें लगभग डेढ़ सौ लोग मारे गए हैं। सैकड़ों लोगों को लापता फंसे होने के मुख्य रूप से गरीब ग्रामीण इलाकों में दस हज़ार लोगों को सड़कों पर टेलीफोन से कटे हुए हैं। तो मतलब कहने का दस पंद्रह हज़ार लोगों को जो गांव से बिलोंग करते हैं या फिर जो दूर दराज इलाकों से बिलोंग करते हैं, वहाँ पे दोस्तों उनसे कोई कनेक्शन नहीं हो पाया, टेलीफोन लाइनें वगैरह सब कुछ कट चुकी हैं। तो आप लोग अगर देखना चाहते हैं दोस्तों कुछ इस ये कुछ इस तरह का दोस्तों आप लोगों के सामने ये देख सकते हैं जो साइक्लोन है जो आप लोगों के सामने आईडीएआई संयुक्त राष्ट्र और सरकारी अधिकारियों के अनुसार तीन दक्षिणी अफ्रीकी देशों में चक्रवात आईडीएआई 1.5 मिलियन से अधिक लोगों को प्रभावित किया है। सबसे खतरनाक और प्रभाव दोस्तों मोजाम्बिक केंद्रीय बंदरगाह शहर बीरा हुआ है, जहां हवाई अड्डे बंद हैं, बिजली नहीं है और कई घर नष्ट भी हो चुके हैं। तो बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने है, डैश और मोबीक्विक ने ऑनलाइन धोखाधड़ी सदस्य नीति प्रदान करने के लिए साझेदारी की है। किस किस ने की है दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर होगा दोस्तों आईसीआईसीआई लोम्बार्ड और दोस्तों मोबीक्विक ने ऑनलाइन धोखाधड़ी संरक्षण नीति प्रदान करने के लिए साझेदारी की है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड और मोबीक्विक ने साइबर बीमा कवर प्रदान करने के लिए एक रणनीतिक साझेदारी की घोषणा की है। इस संबंध में उद्देश्य बैंक खातों के डेबिट और क्रेडिट कार्डों को मोबाइल वॉलेट में ऑनलाइन अधिकृत और धोखाधड़ी वाले लेन देन से सुरक्षा प्रदान करेगा, जो कि दोस्तों इन्होंने अभी शुरू की है। मोबीक्विक उपयोगकर्ताओं को आईसीआईसीआई लोम्बार्ड द्वारा लिखी गई वाणिज्य साइबर बीमा पॉलिसी का लाभ उठा सकते हैं और तनाव मुक्त होकर सुरक्षित लेन देन का लाभ भी उठा सकते हैं। इसका लाभ प्रति माह नाइन्टी नाइन रुपीज़ दोस्तों सब्सक्रिप्शन चार्जेस लगेंगे, जो पचास हज़ार रुपये तक की बीमा राशि के साथ लिया जा सकता है। तो right answer option number A है, जो मैंने आप सभी को बता दिया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने, कौन सा जहाज इंडोनेशिया की यात्रा करने वाला पहला तटरक्षक जहाज बन गया है? तो आपको बताना दोस्तों, तटरक्षक की बात की जाए तो मतलब कि पानी का जहाज होगा। अब पानी का जहाज इसमें से कौन सा है वो तो आप सभी को पता होना चाहिए। मिग 21 तो नहीं है, आप सभी इसके बारे में तो बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे। और एज इट इज़ दोस्तों जगुआर भी नहीं है। तो राइट आंसर विजित होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। विजित दोस्तों इंडोनेशिया की यात्रा करने वाला पहला तटरक्षक जहाज बन चुका है। आप लोगों के सामने इमेज अवेलेबल है, आप लोग देख सकते हैं। भारत और इंडोनेशिया के बीच निकट समुद्री निकटता को उजागर करते हुए भारतीय तटरक्षक जहाज विजित संवाग इंडोनेशिया की यात्रा करने वाला पहला तटरक्षक जहाज बन गया है। अपनी पहली यात्रा के दौरान विजित के अधिकारी और चालक दल बकामुला इंडोनेशिया तटरक्षक, इंडोनेशियाई सशस्त्र बल और संबंध के नागरिक प्रशासन के अधिकारियों के साथ बातचीत करेंगे और जकार्ता में भारतीय दूतावास के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस विज्ञप्ति भी पढ़ेंगे। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कुछ इंडोनेशिया के बारे में। इंपॉर्टेंट फैक्ट है आप लोगों के सामने, अभी इमेज भी अवेलेबल है, जूम कर देते हैं, आप लोग देख सकते हैं। इंडोनेशिया आपके पास आ चुका है। इंडोनेशिया की कैपिटल दोस्तों जकार्ता है। अगर प्रेसिडेंट की बात की जाए दोस्तों तो जोको करके वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, विडोबो, जोको विडोबो दोस्तों वहाँ के प्रेसिडेंट हैं। अगर करेंसी की बात की जाए दोस्तों इंडोनेशियन रुपीहा दोस्तों वहाँ की करेंसी है। तो बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला आप लोगों के सामने, किस बैंक ने गृह फाइनेंस के लिए आरबीआई से मंजूरी प्राप्त की है आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, इलाहाबाद बैंक, बंधन, देना या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो किस बैंक ने दोस्तों फाइनेंस के लिए आरबीआई से मंजूरी प्राप्त की है? वो की है बंधन बैंक ने। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। आपके सामने दोस्तों इमेज भी इमेज अवेलेबल है, आप लोग देख सकते हैं। बंधन बैंक दोस्तों आपका भला सबकी भलाई आप लोग देख सकते हैं। तो भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने गृह फाइनेंस के प्रस्तावित अधिग्रहण के लिए बंधन बैंक को आपस अनापत्ति दी गई है कि गृह फाइनेंस लिमिटेड एचडीएफसी लिमिटेड की अहमदाबाद में मुख्यालय वाली सहायक कंपनी है। यह एक हाउसिंग फाइनेंस कंपनी एचएफसी है, जिससे नेशनल हाउसिंग बैंक एनएचबी द्वारा मान्यता प्राप्त है और इसे जनवरी में बंधन बैंक द्वारा शेयर स्वैप सौदे में लिया गया था। भारत का सबसे बड़ा बंधक ऋणदाता एचडीएफसी अपने विनिमय दाखिल के अनुसार बैंक में 9.9 हिस्सेदारी रख सकता है। यह गैर बैंकिंग वित्त कंपनी की एक निजी बैंक है, बैंक की अधिकतर हिस्सेदारी है। एचडीएफसी ने 14.96 परसेंट की मंजूरी मांगी थी। तो दोस्तों आप लोगों को बस इतना याद रखना है बंधन बैंक को लेकर कि इसका मुख्यालय कहाँ पर है, बस आप लोग इतना याद रखिए। ये दोस्तों कोलकाता के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। आज नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी थोड़े से ज़्यादा होंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, 2019 के सर्वश्रेष्ठ भारतीय ब्रांड के रूप में कौन सी कंपनियां उभरी हैं आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर दोस्तों होगा टाटा, रिलायंस, एयरटेल, मतलब कि तीनों की तीनों 2019 की सर्वश्रेष्ठ ब्रांड के रूप में उभर करके सामने आई हैं। ओमनीकॉम मीडिया ग्रुप से हिस्से इंटरब्रांड द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार टाटा, रिलायंस, एयरटेल 2019 शीर्ष तीन ब्रांडों के रूप में उभरे हैं। टाटा ने अपनी ब्रांड वैल्यू 6% की बढ़त के साथ सर्वश्रेष्ठ भारतीय ब्रांड वैल्यू के रैंकिंग शीर्ष पर कब्जा किया है, मतलब कि पहले स्थान पर जो आ गई है। और अगर दोस्तों बात की जाए जिसका मुख्य कारण टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, जिसको हम टीसीएस कहते हैं, अगर आप एग्जाम देने गए होंगे आरआरबी एएलपी का, तो वहाँ पे भी दोस्तों आपको टीसीएस देखने को मिलेगा, जहाँ पे आप लोगों की जो आईओन डिजिटल जोन थी, तो टीसीएस दोस्तों वहाँ पे भी आप लोगों ने देखा होगा। और रिलायंस ब्रांड वैल्यू दोस्तों बारह परसेंट की बढ़त के साथ एयरटेल को दूसरे स्थान से तीसरे स्थान पर ले आई है। यह जियो की सफलता से प्रभावित हुए हैं। तो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, इसका बिल्कुल राइट आंसर है। आप लोग इमेज देख सकते हैं, ये तीनों दोस्तों बड़ी कंपनियां हैं जो कि एक बड़ी कंपनियों के साथ में उभरी हैं इंडिया की। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला आप लोगों के सामने है, भारत के स्वच्छ भारत मिशन को बढ़ावा देने के लिए संगम परियोजना किसने शुरू की है आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। अब माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल ने, गूगल ने या फिर नन ऑफ दीज। तो चार ऑप्शनों में से इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। माइक्रोसॉफ्ट ने भारत के स्वच्छ भारत मिशन को बढ़ावा देने के लिए संगम परियोजना शुरू की है। माइक्रोसॉफ्ट ने घोषणा की है कि उसने अपने प्रोजेक्ट संगम को बढ़ावा देने के लिए आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के साथ भागीदारी के संगम को भारत के स्वच्छ भारत मिशन एसबीएम में तेजी लाने के लिए विकसित किया गया है। यह दुनिया के सबसे बड़े स्वच्छता कार्यक्रम में से एक है। प्रोजेक्ट संगम और cloud hosted mobile first community learning platform है। तो राइट आंसर होगा दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर।
किस बैंक ने योनो कैश के साथ कार्ड रहित एटीएम निकासी शुरू की है, आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर होगा State Bank of India, option number C इसका बिल्कुल राइट आंसर है। किसने शुरू किया दोस्तों? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने शुरू की। इमेज दोस्तों आप लोगों के सामने अवेलेबल है। भारतीय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपने ग्राहकों के लिए योनो कैश नाम से एक नई सेवा शुरू की है, जिसमें ग्राहक डेबिट कार्ड का उपयोग करे किए बिना एटीएम से पैसे निकाल सकते हैं। यह सुविधा देश के पहली बार यू ओनली नीड वन में दोस्तों आएगी, जो योनो की फुल फॉर्म है you only need one mobile app platform के माध्यम से इसके 16,500 से अधिक एटीएम में उपलब्ध है। इस सेवा के लिए सक्षम एटीएम को योनो कैश पॉइंट कहा जाएगा। तो राइट आंसर होगा दोस्तों एसबीआई। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज किस देश के दो दिवसीय यात्रा पे गई हैं, आपको बताना है। स्वीडन, मलेशिया, मालदीव या नन ऑफ दीज। और जिस पे गई हैं उसके बारे में डिटेल डिस्कशन भी कर लेंगे। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी होगा। तो हमारी जो ई ए एम सुषमा स्वराज है, इसका मतलब आप सभी को पता होना चाहिए। एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर दोस्तों जो हमारी सुषमा स्वराज है वो मालदीव के दो दिवसीय दौरे पर गई हैं। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज दो दिवसीय दौरे के लिए दोस्तों मालदीव के लिए रवाना हुई हैं। विदेश सचिव विजय गोखले और अन्य अधिकारी भी उनके साथ हैं। तो अपनी यात्रा के दौरान श्रीमती सुषमा स्वराज मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद और सोली संसद के अध्यक्ष कासिम इब्राहिम से मुलाकात करेंगी, अपने मालदीव समकक्ष अब्दुल्ला शाहिद से भी मिलेंगी। तो बात कर लेते हैं। तो सुषमा स्वराज को तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे, इमेज आप लोगों के सामने अवेलेबल है। लेकिन अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा दोस्तों जिसके बारे में, मालदीव के बारे में। तो मालदीव की दोस्तों कैपिटल मेल है, मेल वहाँ की कैपिटल है। और दोस्तों मालदीवियन वहाँ का रुपया, रुपया करके दोस्तों वहाँ की करेंसी है। और अभी भी दोस्तों मैंने जैसा कि आप सभी को जो उनके प्रेसिडेंट है उनके बारे में बता ही दिया है, तो जिनसे वो मिलने वाली हैं। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन को लेकर। किस देश के प्रधानमंत्री 10 दिवसीय भारत की यात्रा पर दिल्ली पहुंचे हैं, आपको बताना। अब किस देश के जो प्रधानमंत्री हैं वो पहुंचे दोस्तों, वो पहुंचे हैं गिनी के। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। गिनी के प्रधानमंत्री 10 दिवसीय दौरे पर जो है भारत की यात्रा के लिए निकले हैं। इमेज दोस्तों आप लोगों के सामने अवेलेबल है, आप लोग देख सकते हैं। गिनी के प्रधानमंत्री डॉक्टर इब्राहिम कासोरी फोनामा भारत की 10 दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर नई दिल्ली पहुंचे। यात्रा के दौरान श्री फोनापा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से राष्ट्रीय भवन से मुलाकात करेंगे। उन्होंने उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के साथ भी एक बैठक की है, की थी, जो फोफाना नई दिल्ली में भारत अफ्रीका भागीदारी परियोजना पर चौदहवें C C I I Exim bank conclave के उद्घाटन सत्र के संबोधित किया। तो दोस्तों अगर बात की जाए, अगर हम बात करें गिनी के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ। गिनी की दोस्तों अगर वहाँ की कैपिटल की बात की जाए, कॉन्क्री दोस्तों वहाँ की कैपिटल है। और अगर दोस्तों वहाँ की मुद्रा की बात करें तो गिनी फ्रैंक करके वहाँ की मुद्रा है। तो आप लोगों के सामने राष्ट्रपति तो अवेलेबल है ही हैं, जो दोस्तों आपके सामने आ चुके हैं, काफ़ी हैंडसम एंड डैशिंग है, मतलब कि पीएम वहाँ के राष्ट्रपति नहीं है। तो राइट आंसर दोस्तों आप लोगों के सामने गिनी है। तो गाइज ये थे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो करंट अफेयर के पार्ट से लेकर के आया था। आई होप कि आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा लें, जैसे कि आप सभी को इंटरेस्टिंग वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल। Till then take care, tata, bye bye, thank you, thank you for watching this video.